जिस तरह से इंडिया अलायंस उनको तिरस्कृत कर रहा है लगातार संयोजक ना बनाकर, हमको तो ये डाउट हो रहा है कि इंडिया अलायंस वाला JDU से पल्ला झाड़ना चाहता है कि JDU इंडिया अलायंस से किसी बहाने से पल्ला झाड़ना चाहता है।
देख रहे हैं News4Nation में हूं आपके साथ नरोत्तम। इंडी गठबंधन में सीट शेयरिंग को लेकर माथापच्ची चल रही है। हमारे साथ हैं भाजपा के राष्ट्रीय मंत्री Rituraj Sinha. लगातार इंडी गठबंधन में सीट शेयरिंग को लेकर माथापच्ची चल रही है। कांग्रेस आज बड़े मीटिंग दिल्ली में कर रही है, दस सीट से कम लेने को तैयार नहीं है कांग्रेस।
देखिए, आपको मैं एक सवाल उल्टा पूछता हूँ। इंडिया अलायंस का जो कॉम्बिनेशन है चालीस दलों का, ये आपको फाइव स्टार होटल के अलावा दिल्ली और बम्बई बेंगलोर के फाइव स्टार होटल के अलावा कहीं ज़मीन पे देखने को मिला है? क्या आपने इन घटक दलों की कोई बैठक patna के किसी मोहल्ले में होते हुए देखा? प्रदेश स्तर पे कोई बैठक होते हुए देखा? कोई कोऑर्डिनेशन देखा? अरे भाई साहब, ये लोग सिर्फ मोदी के डर से इकट्ठा हुए हैं। जैसे पानी जब नदी में चढ़ता है ना तो सब चीज़ एक जगह एक डाल पे चढ़ के बैठ जाता है, उसी प्रकार ही सब दल एक साथ आ गए थे। अब सीट शेयरिंग के नाम पे सब टूट के बिखर जाएंगे, आप देख लीजिए।
Nitish Kumar कह रहे हैं कि सोलह सीट हम जीते हुए हैं, उसी पर हम दावेदारी, इससे कम तो बात नहीं।
Nitish Kumar जी के व्यवहार से जिस तरह से इंडिया अलायंस उनको तिरस्कृत कर रहा है लगातार संयोजक ना बनाकर, हमको तो ये डाउट हो रहा है कि इंडिया अलायंस वाला JDU से पल्ला झाड़ना चाहता है कि JDU इंडिया अलायंस से किसी बहाने से पल्ला झाड़ना चाहता है। ये तो समय बताएगा कि खेला क्या चल रहा है।
मांझी जी कह रहे हैं कि पंद्रह तारीख के बाद Nitish Kumar Bihar में खेला करने वाले हैं।
नहीं, अब तो Nitish Kumar जी ही ज़्यादा बताएं कि वो क्या खेला होने वाला है। हमारा जहां तक है, भारतीय जनता पार्टी की तैयारी पुरजोर तरीके से चालीस की चालीस सीटों पे चल रही है। सर्व समाज जात बिरादरी से अलग हटकर मोदी की गारंटी का समर्थन करने के लिए पूरी तरह से तैयार है। प्रचंड जीत से मोदी जी तीसरी बार देश के प्रधानमंत्री बनने वाले हैं।
ईडी के टीम पर बंगाल में हमला हुआ है। सुशील मोदी कह रहे हैं कि Bihar में भी ये हो सकता है ईडी की टीम पर।
देखिए, मेरा ये मानना है कि अगर किसी ने कोई गलत काम नहीं किया है तो उसको इंक्वायरी से डरने की क्या ज़रूरत है। मान लीजिए कि मैंने कोई गलत काम नहीं किया है तो मेरा आप बारह घंटा क्या बारह दिन भी इंक्वायरी कर लीजिएगा तो क्या पकड़ में आएगा। लेकिन अगर आपके पास कुछ छुपाने के लिए है तो पहले आप इंक्वायरी में जाके बैठिएगा नहीं। जैसे कि हमारे हेमंत सोरेन जी झारखंड वाले, वो भी इंडिया अलायंस में है। दूसरा, आप जाइएगा तो फिर वहाँ पे जाके कुछ बोलिएगा नहीं, जैसे केजरीवाल जी बार बार बहाना मार के जाते नहीं हैं।
तीसरा, अगर आपको इतना डर लग रहा है कि वो मेरे घर पे आ जाएगा तो आप टीएमसी वालों की तरह उन पे पथराव करवाइएगा। तो ये डर क्यों रहे हैं लोग? अगर केजरीवाल जी ने, हेमंत सोरेन जी ने या टीएमसी के किसी नेता ने कुछ गलत नहीं किया तो भाई इंक्वायरी पूरा करो, बरी हो, बात खत्म करो। डर किस बात का है?
मदन सहनी कह रहे हैं कि अगर Nitish Kumar को प्रधानमंत्री का चेहरा बना दिया जाए तो नरेंद्र मोदी को हरा देंगे।
नीतीश कुमार जी एक लोकसभा bihar में बताएं जहां वो लड़ के गारंटीड जीतेंगे। भारतीय जनता पार्टी का कोई कार्यकर्ता खड़ा होगा मोदी जी का झंडा लेके, एक लोकसभा नहीं जीत पाएंगे।
तो आपने सुना Rituraj Sinha जी साफ तौर पर कह रहे हैं कि अगर Nitish Kumar bihar के एक भी सीट पर अगर वो बताएं कि कहां से वो जीतेंगे, अगर प्रधानमंत्री के उम्मीदवार बनते हैं Nitish Kumar तो भारतीय जनता पार्टी आराम से प्रचंड बहुमत के साथ चुनाव जीत जाएगी। अभी तक के लिए बस इतना ही। आप बने रहे news4Nation.